हलो दोस्तों आज की जो वीडियो है इसमें हम डिसकस करेंगे जैसे नियूली कॉलिफाइट सीए हैं वो क्लियर हो गई है तो सबसे पहला स्टेप जब वो कैंपस का फॉर्म भर रही है तो महां पर रिज्यूम बनाने की बात आती है और हर साल मैं देखता हूं कि बहुत सारे रखनी है जब आप रिज्यूम बना रही हो ताकि यह गलतियां ना हो और इन गलतियों के सही करने से आपका जो रिज्यूम है काफी अच्छा बन सकता है विकाज रिज्यूम इस यौर फर्स्ट इंप्रेशन राइट यह जो वीडियो है यह वाली वीडियो त्योरिटिकल ह मतलब है कि इसमें आपको मैं टेप्स बताऊंगा क्या करना है क्या नहीं करना कैसे बनाना है वह बताऊंगा उसके बाद इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको अपना रिज्यूम दिखाऊंगा कि देखो मैंने अपना रिज्यूम कैसे बनाया है राइट क्योंकि बहुत आधे बाद में दूसरी वीडियो डाल लूँगा चैनल पर डाल चुका होंगा जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे जिसमें कि मैंने प्रॉपर स्टेब बाए स्टेब बताया कि आप रिजियूम कैसे बनाएंगे प्राक्टिकली कैसे बनाना है और रिजियूम आज कल व तो उसी में से एक website हमने चूस करी है जिसके तुरू मैं आपको रिज्यूम बनाना सिखाऊंगा तो आप उस वीडियो को जरूर रेफर कीजेगा पहले इस वीडियो में टिप्स लीजे सीखिए कैसे रिज्यूम बनना है उसके बाद वह इंप्लिमेंट कीजे वहाँ पे दू इतनी सारी information हमें देनी है दोस्तों आपको इतनी सारी information नहीं देनी इतनी सारी fall to information देनी है आपको इसलिए आपका रिज्यूम बनाना है वह भी मैं आपको बताऊंगा उस दूसरी वीडियो में कि जब मैं रिज्यूम बनाना सिखाऊंगा तो उसके बाद आपको अपने रि नाम मदर नेम यह सब नहीं लिखने है दोस्तों फादर नेम मदर नेम आपकी एज आपकी डेट और जानके इंटर्वियर का क्या फाइदा होगा लॉजिकली आपको सिर्फ अपने रिज्यूम में सिर्फ वो चीजे देनी है जो इंटर्वियर के लिए तो वो मत डालिएगा एक बहुत बड़ी मिस्टेक जो सिये बनने के बाद लोग करते हैं मुझे समझ नहीं आता है यह मिस्टेक क्यों करते हैं वो नीचे रिज्यूम के लास्ट में एक लीगल डेक्लेरेशन डालते हैं मतलब हसी आती है यह देखके यार यह क्या डाल रहे हो आप यार कहीं लीगल कोट में थोड़ी कड़ेशन थोड़ी दे रहे हो जोहां पे आप लीगल डेक्लेरेशन डाल रहे हो मतलब अगर वो इंटर्वियर के लिए कैसे रेलिवेंट है और दूसरी बात जिसने वो डेक अरे रिजूम है वो कोई एफिड एफिड नहीं दे रहे हो कोट में राइट कवरिंग लेटर और वेस्ट आफ टाइम जो कवरिंग लेटर होते हैं मेरे साब से अच्छा इस सारे उपीनियन मेरे परसनल है दूसरे बंदे के दूसरे उपीनियन हो सकते हैं I am always welcome for another thought यह मेरे लेकिन उसके अंदर सबसे नीचे आपका नाम और मोबाइल नंबर तो आना ही चाहिए क्योंकि most of the time आपने अगर लिख दिया ना कि मैं चार्ड़ेट अकॉंटन हूं मेरे को इस फ्रोफाइल के लिए अपलाई करना है वही देखके आपको कॉल कर लेते हैं क्योंकि लोगो करना मैं रिज्यूम पांच मिंट पढ़ूंगा फटावट कॉल कर उसको चार कोशन जो पूछने होंगे ना वह आपसे फोन करके पूछ लेगा तो मेल बॉड़ी बहुत इंपोर्टेंट है इसके अलावा इवन इन दी बॉड़ी ऑफ इमेल आपको मैक्सिम्म तीन संटें करेंट कंपनी लिखनी है अगर आप कहीं जॉब कर रहे हो अगर नहीं कर रहे तो आप आप अच्छी थी अगर बहुत बड़ा ऐसे कोई नाम नहीं है तो अगर आपने किसी एक पर्टिकलर प्रोफाइल में काम किया जैसे लेट सफोर इंडर टाक्स और इंडर टाक्स में कर रहे हैं तो आप लिख दीजेगा कि मेरी आर्टिकल चिक पर दोरान मैंने सिर्फ इंडर टाक्स में काम किया इससे वेटेज भड़ेगी उसके बाद आप सिंपल यह लिख सकते हो कि काइनली प्रोवाइड में अपॉर्चनिटी ऑफ इंटर्व्यू सिंपल आपको यह ल लिखिए कि आई विल लीव नो स्टोन अंटर्ण आयम वेरी डेडिकेटेड यह सब लाइनों से कुछ नहीं होता है कोई भी सीवी ब्लाइंडी आपको संड नहीं करना है किसी को राइट और आपको प्रॉपर उसमें टार्गेट प्रोफाइल जरूर लिखनी है दोस्तों क करवाइट उसमें माशच आइद जा वहां पर आपने प्रोफाइल नहीं लिखी तो वह सीवीं बेस्ट है कियो कि इतनी सारी प्रोफाइल ही कोरिने और आपको सीवीर के लिए तो बड़ा ही क्लीर होना है कि हम पाइस मैल बना सकते हैं जैसरी मेल अलग चल रही के लिए आपकी सीवी के इंदर ऐसी अजीब और गरीब होबी नहीं आने चे इससे इंटर्वियर का कोई फाइज देनी जैसे वाचिंग मुवी ज रीडिंग बुक्स रीडिंग बुक्स वैसे होबी ठीक है बट कई बारी लोग जेनरली जूट लिख देते हैं रीडिंग बुक्स सां नहीं लिखना है मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कई बच्चे कि या करते आपको स्किल है 6 अहाता है चाली सल्ग फाइञे डिक है टेली माधली इंडिम ऑगया मत निजे लोग कई बारी बारी लिखते हैं लाइंग्विझ में लिख देते हैं हिंदी इंगलिश ह ही ही हिंदी इंगली से क्या फरक पड़ेगा अगर आपको फार्ट लैंग्वेज आती है तो इसे लिए मत मेंचन की जिए एक अगली टिप पूरे सीवी में पूर्प साइज जरूर चेक कीजे कि अप हेडिंग के लिए यूज कर रहे हैं कि मैंने देखा उपर लोग aerial use कर रहे हैं नीचे जॉर्जिया यूज कर लेते हैं एकदम से heading का font अलग जा रहा है ये बहुत important है आपकी उपर वाली heading जहां से शुरू हुई है नीचे वाली heading उसके आगे से शुरू हो गई सारी mistake की हो या फिर English की वज़े से आपकी उसमें mistakes नहीं होनी चाहिए यह सब चीजे चेक कर लीजेगा कई बारी आप copy paste कर लेते हैं चीजों को और वहाँ पर English गलत लेखी होते grammatical mistakes होती है या फिर कोई ऐसी चीज है जो आप LinkedIn profile अपनी डाल देते हैं राइट LinkedIn profile डाल तो देते हैं बड़ अगर उनकी LinkedIn profile में कोई जाय तो वहाँ पे कुछ भी नहीं होता ना वहाँ पे कोई update होती है ना वहाँ पे आपकी proper photo updated है ना आपका experience updated तो अपनी LinkedIn profile का अगर लिंक डाल रहे हो तो LinkedIn profile को well maintained रखो उसको updated रखो उसको ठीक ठाक रखो यह नहीं जस लिंक फैक दिया वहाँ पे नहीं LinkedIn profile को maintain रखने में अपनी आप में एक proper वीडियो बन सकती है वह भी मैं ट्राय करूँगा कि बनाने की कोशिश करूँ जो CV होती है न दोस्तों वो नए format पर बनाना शुरू करें जो पहले के format मैंने देखे हैं कि पहले के बई बस format चलते आ रहे हैं आजकल इतने unique formats आ गई है वो दूसरी वीडियो आप ज़रू देखें मेरे उसमें बहुत सारे मैं एक ऐसी website पर CV बनाना शुरू करें जहां पर एक्सपीरियंस या टू शो या ख्लाइन नेम अगर टेबल वगरा यूज करोगे तो बहुत सारा स्पेस बढ़े बचेगा अगर आप सीवी में फोटो लगा रहे हो तो प्रफेशनल फोटो होनी चाहिए यह नहीं कि आपने सेल्फी लिए फोन से अन प्रफेशनल आप कप प्रफेशनल इमेल इडी यूज कीजे सीवी पूरा सीवी सिर्फ और सच बोलना चाहिए आपका कोई भी चीज सीवी में ऐसी ना लिखें जो जो जूट हो और आपने ऐसे लिख दियो अगर आपसे वह चीज पूछ ली जाएगी तो अच्छा इंप्रेशन नहीं मतलब 30-40% स्पेस आपने खराब कर दिया अपने सीवी का एजुकेशन डीटेल में आपको शुरू होना है ग्राजुएशन से और उसमें स्रिफ दो तिन चीज़े लिखनी है सबसे पहले तो ग्राजुएशन में क्या करी बी कॉम बी कॉम ओनर्स किस एर में पास करी बात ख पूरी कहानी मत लिखियें दोस्तों कि CP अगर आप थीप्ट तो पास करी होगी onा IPCC पास करी जोगी इतना तो सब पता है आप बनिस चीज़ लिखते है एडवांस ITT टू करें मैने ऌज जीम से फ़न जीम सेटू करी है मैने और इतनी उसको पता है आपने यह सब किया चीज़े आप कर चुके होंगे, सबको पता है इसके अलावा क्या किया है आपने वो mention करना है, तो एक बार अपना CV बनाने के बाद, या तो किसी से review कराईए या खुद review कीजे, कि भाई अगर आप interviewer होते तो क्या fall to information आपको लग रही है, मैं तो उसी एंगल से देखता हूँ कि interviewer को क्या fall to लग रहा है, तो उस एंगल से जरूर आप देखिए, अपने CV को, ठीक है और आप वो दूसरी वीडियो जरूर रेफर कीजेगा दोस्तों, उस वीडियो में मैंने तरीके से बताया है कि कैसे CV आपको बनाना है और अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है तो आप LinkedIn, WhatsApp, मैंने बहुत सारी लिंक्स दियो है, आप मुझसे connect करके पूछ सकते हो, अपना CV रेवियो कराना है तो करा सकते हो बाकी लेकिन CV तरीके से बनाईजेगा वीडियो को जरूर रेफर कीजेगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा तो आपको इसी तरह की useful वीडियो मिलती रहे अब सभी को all the best दोस्तों, बाबाई दोस्तों ये वीडियो मैं बता रहा हूँ कि एक पेज में कैसे CV मैंने बनाया जैसे लोग कहते हैं कि एक पेज में कैसे बनाया हम CV तो देखो सबसे पहले मैंने अपना नाम डाल दिया डेजिगनेशन डाल दिया यहाँ पर contact information आ गई यहाँ पर हलकी सी profile मैंने डाल दी कि क्या qualification वगरा थी उसके बाद मैंने अपना professional experience एक सथ डाल दिया यहाँ पर और period डुडिया ठीक है उसके बाद यह पूरी मैंने अपनी experience डाल दिया कि मैंने आस तक क्या किए है वो correct में डाल दिया और उसके बाद मैंने अपनी skills डाल दी left मैंने पनी और जो education qualification है है कि मैं किस industry में मैंने कि- shown the time putin अर्थें लिफिव वी बना सकते हैं अब को subscribe जगो इस चैनल पर हमने सारी वीडियो बनाई है कैसे बनाना है क्या टिप्स है मैंने बता या तो अब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजे